14 वरवरी 2024 पांच साल हो गए जो पाकिस्तानी आतंकियों ने पुलवामा जिले में सियारपेफ के काफिले परात मघाती हमला किया 40 जवान शहीद हो गए हमले की जिमेदारी पाकिस्तानी आतंकि संगठन जैशे महम्मद ने ली बस इतना काफि था ये जानने के लिए कि इन कायर आतंकियों को ठिकाना कहा है सिव बारा दिन बीते होंगे 26 फरवरी 2019 के राग करीब 3 बचे भार्टिवाई सेना के बारा मिराज 2000 फाइटर जेट्स ने सीमा पार की पाकिस्तान की सीमा में घुसे बाला कोट में मौजू जैशे महम्मद की चिकानों पर बम बरसाए पूरी तरह से नश्ट कर दिया गया इसके बाद ये कारवाई बाला कोट एर स्ट्राइक के नाम से जानी गई हमले में एक हज़ार किलोग्राम वजन के बम गिराए गए थे यानि मकसद साफ था आतंकियों उनके ठीकानों को ततकाल राख में बदल दो बाला कोट स्ट्राइक में करीब 300 आतंकियों के मारे जानी की खबर आई थी पाकिस्तान को हमेशा की तरह भारत के इस खतरनाक एक्शन के खबर ही नहीं लगी शहीदों का बदला ले लिया गया था क्या था पुलवावा हमले की असली कहानी 14 फरवरी 2019 को आतंकियों ने देश की सुरक्षा कर्मियों पर काराना हमला किया था इसमले में 40 सीर्पियफ जवान शहीद हो गए कयन्य गंभीर रूप से जखमी थे जैश मुहमद की एक आतंकियों ने विस फोटक से लदे वाहन को सीर्पियफ जवानों के बस से टककर मार दी थी इस टककर के बाद एक जोड़दा धमाका हुआ बस से जा रहे जवानों के शरीर शक्त विशक्त होकर जमीन पर भी खर गए थे भारत ने पुलवामा हमले का बदला लेने के लिए पाकिस्तान के बाला कोट से जैश के आतंकी कैम्प पर सिर्व बारा दिन में हमला किया 14 फरवरी को पुलवामा हमले के बाद एक दिन बाद सुरक्षा मामलों पर काबिनेट कमीटी के बेटक हुई इसमें प्रिधान बंत्वी नरिंद्र मोदी को पाकिस्तान से बदला लेना के विकल बताए गए और ये हमले के बाद सर्जिकल स्ट्राइक की थी इसके बाद जवाबी कारवाई का तरीका अलग सोचा गया था सुर्जिकल स्ट्राइक के समय पाकिस्तान ने सर्फरेस टू एयर मिसाईले तैनाद कर दी थी इस बार उन्हें अंदाजा ही नहीं था कि भारत हवाई हमला करेगा पिया मोदी ने एस ट्राइक के जिम्मदारी रास्टे सरक्षा सलाकार NSA अजीद डोबाल को दी डोबाल और उस समय के वाई सेना प्रमुग B.S. धनुवा ने हमले का प्लान तेयार किया बाला कोट में जैश के आतंकियों को सबक सिखाना था जब जगा तैह हुई तब सभी गुप्तचर एजंसियों ने इनपुट निकाला शुरू किया भली समले में वाई सेना का हैम रोल था लेकिन थल सेना को भी अलर्ट पर रखा गया खासकर बॉडर पर एरे स्ट्राइक से दो दिन पहले तैह हुआ कि मिराज 2000 फाइटर जिट के साथ नेट्रा एडबलू ए सी एस पी तैनात रहेगा इन्हें गॉालियर में तैनात किया गया था साथी आगरा बेस को अलर्ट पर रखा गया था 25 फरवरी की शाम उप्रेशन में हिस्सा ले रहे लोगों के फोन बंद कर दिये गए पिया मोदी अनस्याजी डोबाल और बिये जरुआ लगातार मिशन से संबंदित हर जानकारी के अपडेट ले रहे थे 26 फरवरी 2019 के दे रात मिराज 2001 गौलिय सुडान भरी तो आगरा बरीली के एर बेस भी अलट हो गए एज़रान पाकिस्तानी एडिफेंस सिस्टम पर निगार रखने को कहा गया बारा मिराज लडाकों विमान राध करीब तीन बजे पाक सीमा में दाखिल होकर बाला कोट में बम बरसाने शुरू कर दिये एज़रान पाकिस्तान की एफ-सिक्स्टीन फाइटर जेड एक्टिव हुए लेकिन देर हो चुकी थी तब तक भार्दिय वाई से ना अपना काम कर चुकी थी बाला कोट में मौजूदा जेशे मुहम्मद की चिकानी तबाह हो चुके थे भारत सरकार ने कहा कि समले में जेश के सेकड़ आतंकी मारे गए थे पाकिस्तान ने घटना के बाद अपने पूरे एर स्पेस को नो फ्लाई जोन घोशित कर दिया था कई महीनों तक घटना स्थल पर किसी को जाने नहीं दिया गया